Hello dear student, आपन यहादी aldeide ketone carboxylic acid वर्ती MCQ-sol के लिया हे, that is part 1. Now today I will start the part 2 of this chapter, now the first MCQ. 2 propanol on controlled oxidation gives, आपनला propanol से करेचे oxidation, now first there is a propanol. आण यहाँ propanol से आपनला काया करेचे? controlled oxidation करेचे, मैंजी simply आपनला oxidation करेचे. oxidation साथी, alcohol चा, best oxidizing agent कुटला हे, K2Cr2O7, in presence of sulfuric acid, dilute sulfuric acid. तो काय प्रोवाइड करतो है, nascent oxygen? तो बगा exactly हो दकाय, कि हाजो oxygen आहे, nascent oxygen, हाँ काय करनार? कि यह central carbon चा hydrogen आणि यह OH, hydroxyl group चा hydrogen यह दोगणना तो abstract करतो है. मैंजे तो आनना काड़ूंग है, इसे काम करतो है, मैंजे तुम्हाला साई प्रोवाइड काय मीना राहे, H2O मेल, ठीके? मैं बगा आता, जेवा है अलकोल मतला, मी तुम्हार दाखो ते आजुन एक्सक्रेंग करतो है, हाँ hydrogen मीते separate दाखो तो है, this is CH3 and this is O and H, बगा आता यहां चा शेजारी को नाला है, nascent oxygen, कि जो मीते दाखो तो है, हाँ nascent oxygen काय काय करतो है, यह hydrogen ला, आणि इकड़ चा hydrogen ला, द दोगा आता, दोगा ना तो काड़ इज़ा काम करतो है, दोगा ना काड़ट ई मंझे इतले बॉण काया जाले, भ्रेक जाले, हाँ पाईला बाण, अनी हाँ दूसरा बॉण, बॉण ब्रेक जाले मंझे एक electron असेल यह carbon कड़े, आणि दूसरा electron असेल इतलिह carbon काड़े, दोगान मदे इलेक्ट्रोंचा क्या होनार शेरिंग होनार इलेक्ट्रोंचा शेरिंग जाला मंजिया कार्बन अन्यों अक्षिन मंजे काई विलाता डबल बान फॉर्म विल ते प्रोड़ोट अपने इस बाको शोकतो है ते इस CH3 C1OCH3 प्लस सम्कैते प्लस सबोला मिन्हिता है ट्रालेदे भॉर्म काई पर्मिशन Gobierno क्या अपने विए गार ग्नाम क्यू आप लाक्ष्ट्रा कोट आप ला सब्सरी मैं पैला प्श्चंस् puppies the mention सेकेंड ओप्शन आहे C6H5 आणि इत्या है CH2 आणि शवुटिया है C11OH देन थर्ड ओप्शन इस ट्राइफिनिल असेटल लियाइड इस ट्राइफिनिल असेटल लियाइड मिया दी स्ट्रक्चर काड़तु आणि मर् डिसकस करतो है C11OH आणि लास्ट ओप्शन आहे it's a CH3 C11OCH3 सेगत महत्वाजी गुश्टो कि कैनिजरोज रियक्शन कोन दाख होता कैनिजरोज रियक्शन ही शोन बाई अल्लेहेड ऐस वेल आज कीटोन पन कुटले अल्लेहेड औन कुटले कीटोन दाख होता ही सेगत महत्वाजे जा अल्लेहेड महते कीमा जा कीटोन महते अल्फा हाइड्रोजन हाँ प्रेजेंट नसना रे अल्लेहेड कीमा कीटोन महते अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नाई है असस अल्लेड कीमा किटोन तुमाला कैनिजरोज रियक्शन दाख फेल इदा अपन मेंशन करूं थेव absence of alpha hydrogen जैंचा मादे alpha hydrogen नाई है तुमाला कैनिजरोज दाखो थेल अपन पहला पसुँँ चेक करू या कारबोनिल नंतर जो पहला कारबन आहे तो आहे alpha carbon या alpha carbon ला hydrogen present आहे मंज़े हे तुमाला कैनिजरोज दाखो नार नाई तीसरा option आहे कारबोनिल नंतर तुमाला जो कारबन दिशतो है तो आहे alpha carbon पन या alpha carbon ला सके benzine आटाचे फेनिल गुरुब आटाचे इते alpha hydrogen present नाई है यहाँ चारत हे compound तुम्हाला कैनी जोरोज reaction दाक्वाइल option C is correct चाउता option चेक करा यह चान अंतर आहे, alpha carbon इकड़े सुद्धा आहे दोगन मादे hydrogen present आहे यहाँ चारत हे option तुम्हाला चालनार नाई देन option C is correct, that is triphenyl acetaldehyde next question, clemencion reduction is dash dash reaction में तुम्हाला clemencion reduction ची reaction सांगतों आणि माद decision की कुटल option करेटा है clemencion reduction is shown by carbonyl compound माँ आपन कुटला ही carbonyl compound गयो यहाँ सपोज तो aldeide cell की माँ ketone cell आपन यह से reduction करतो है, कोणा चावापर कुटना आपन रिदक्शन करतो है with the help of zinc amalgam that is ZNHG and concentrated HCl काई होता है, कि हाँ nascent hydrogen produce करतो है, how many nascent hydrogen? 4 आता होता काई, कि हे total चार hydrogen आपे, तेंचा मादे बगा काई होता था कि याथले याथला जो oxygen आपे, हाँ oxygen remove होतो है आणि तो कोणा सबद combine होतो है, या दोन hydrogen सबद मा तुम्हाला side product काई में होता है, H2 में होता है, ठीक है? आणि उरले ले दोन hydrogen आपे, ते carbon ची वेलन सब्सक्राइब काई होता है अपने आड़ कारना रहा होता, माझे तुम्हाला compound या टाइप सा मेल CH2 माझे तुम्हाला कुटली family मेली मेली, there is a formation of alkane family or we can say there is a formation of hydrocarbon family like this मा बगा, या चमद आपन काई केलो, oxygen ला रिमू केलो oxygen ला रिमू केलो, oxygen ला रिमू जाला मंझे सकाई जालो deoxygenation जालो, deoxygenation means removal of oxygen, that is option B is correct next question and aldehyde which undergo canisero's reaction, one minute but does not reduces failing solution असा कुटला aldehyde है, the aldehyde which undergo canisero's reaction आदी माला या कोश्चन सांसरदय में आत्तर डिसकस केलो तो canisero's reaction कोन दाखोनार कि जांचा मदे absence of alpha hydrogen पाई जे मात अबगा, इते मी काई option दिले, त्या पंचे को रिया पहलो option आए, CH3, C11O, H second option आए, second option आए, H, C11O, H third option दिला है तुमाला, it's a benzene and then C11O, H and last option तुमाला दिले, propanaldehyde that is CH3, CH2, C11O, H अधा बगा, या केस मदे, तुमी जब अबगेतला, तर इते alpha hydrogen present आए, अपली कैने जरूँची मतवजी condition का है कि absence of alpha hydrogen अधी absence of alpha hydrogen से component अपला शोदाई से, बगा, या second option मदे carbonil नंतर carbonase नहीं है, मज़े alpha carbonase नहीं, alpha carbon नहीं मज़े alpha hydrogen नहीं है या सार तो option B करेट असुशक्तों पनापणाज में वीचार करूँए ते जरूँची, ठीके, तीस्टा option बगा, carbonil नंतर जो carbon आहे, हाँ इतला carbon, ठीके, या alpha carbon ले सुद्धा hydrogen प्रेजेंट नहीं है, कि option A तो जाननार नहीं, option D सुद्धा जाननार नहीं, A आने D का जालत नहीं, करनतेंचा मदे alpha hydrogen प्रेजेंट आहे, आनि कैनिजरोज रियक्शन हे कोन दाख होता, जैने चा मदे alpha hydrogen हाँ absent असो, मा अपन दोन ओप्शन शुद्धूं कर ले, B आनी C, मा ता B आनी C मदे decision कहाईचे कोन दाख होना, तेटला हाँ second हिंड आपलेला मात वज्जा है, but does not reduce failing solution, बगा तुम्हाला 810 में या चाप्टर चे जी थेरी explain के लिए त्या वीडियो मदे, त्या मदे में आसा clearly बलवा है, aromatic aldehyde do not oxidize failing solution, क्लेरा है second ना, मा इते आपन मनुशब्तो है, कि aromatic aldehyde failing solution, बगा, aromatic aldehyde आपलेला शोदाईचे, हाँ alde, हाँ है aromatic alde, हे aromatic alde, हे aromatic alde, हे aromatic alde, तुम्हाला failing solution सोबत reaction दाखोनार नाईए, पन आपलेला या question मादे आसा option शोदूं काड़ाईचे, कि जो कैनी जो र reduces failing solution, मा बगा, असा option कुटलास नारे, option B is correct, next question, sulfur dioxide gas is used in the preparation of following reagent, Tollens reagent, Schiff's reagent, Failing solution, Grignard reagent, बगा, Schiff's reagent चापरेशन में दुम्हाला एक्स्पलें केले तया वीडियो हमादे, Schiff's reagent कासा बनोता, Schiff's reagent is prepared by the passage of sulfur dioxide through magenta-colored P-rose-aniline hydrochloride solution, P-rose-aniline hydrochloride solution है magenta color चाशत, ठीके, magenta color माझे कासा, pinky shored color चाशत, जेवा हाँ SO2 गया सेचा मादूं पास होतो, तत या solution चापर नहीं गुन जातो, माझे तुम्हाला color ले solution में आता बगा का होतो, है color ले solution जेवा अल्डेड चा कॉंटाक माधे है तेवा पुन्हा तुम्हाला magenta color प्रोडूस होतो, ठीके, magenta color प्रोडूस जाला है चापर नहीं कांपोंड कुटला है, अल्डेड आहे, ठीके, अप्लेला डीप माधे जाईचा नहीं है, जगात महत्वाचा पॉइञड या उड़ाचे, कि आप P-Rose-Analine-Hydroglyde चा सुलूशन मदे, आपं कुटला गास पास करतो है, SO2 गास, तेवा तुम्हाला काय मेंट, there is a formation of shifts reagent, that is option C is correct, next question the compound obtained by reduction of propanol dehyde by amalgamated zinc and concentrated HCl simple propanol dehyde चे तुम्हाला reduction कराईचे कोणा चापर करूंगा चे amalgamated zinc and HCl reaction चापर करूंगा चे तुम्हाला मी propanol dehyde that is CH3 CH2 C double bond OH याचे कराईचे reduction कोणा चापर कराईचे amalgamated zinc कसा दाखो तो अपन ZNHg कोणा चा प्रेंच मादे करतो है आपन हे concentrated HCl बगा हाँ हे reducing agent हाँ काई प्रोडूस करनार nascent hydrogen हे nascent hydrogen आपना अत्ता डिसकस के लो था या तले दोन hydrogen react होता है oxygen सो बद मा तुम्हाला side product का में नारे H2 आनि उरलेट दोन hydrogen add होता है या carbon होला माझे compound तुम्हाला में नार CH3 CH2 CH3 propane option is correct that is B next question consider the following substances पहला substance दिला है 2 propanol 2 propanol मेथी द्रहा करूंथे होता है CH3 CH CH3 now here OH this is first compound second compound दिला है तुम्हाला propanone how to present propanone it's a propanone and third compound is given as methyl amine yes or no CH3 NH2 बगा आता तेननी काय भी चरले question the correct sequence of increasing order of boiling point तुम्हाला एंचा boiling point decide कराईचा है अध्यापन बगो की boiling point कोणाचा जासता है पहला compound पहला compound कुटला family मदला है alcohol family second compound है ketone family और तीसरा compound है amine family अध्या बगा alcohol मदे आणी amine मदे काय फॉर्म होता है hydrogen bonding फॉर्म होता है hydrogen bonding फॉर्म होता तेन चा boiling point का जासता है ketone मदे कुठलाई प्रकरचा या oxygen ला या oxygen ला कुठलाई प्रकरचा hydrogen नहीं है तुम्हाँ यह चा मदे age bonding फॉर्म होता नहीं ठीक हा पोलर मोलेकुला है पने चा मदे hydrogen bonding फॉर्म होता है करनते oxygen ला hydrogen प्रेजन नहीं है मजे सगयात कमी जो कोनाचा boiling point असनारे तो असनारे ketone चा मदे ketone सगयात पहलें दापन दाखोनारे तेचा नंतर अपने लगाय कराईचा डिस्जन गाय चाहे अलकोल मदे आनी अमाइन मदे बहक अलकोहल मदे आहे oxygen आनी अमाइन मदे आहे nitrogen electron negativity जास्तो कोनाची आहे oxygen ची जयची electron negativity जास्ता चिल तेचा boiling point जास्ता चिल मँझे alcohol चा boiling point सगयात जास्ता चिल अल्कुल चा, मग तेचनंतर असनारे अमाइन सा, आणि मग सेचनंतर असनारे किटोन चा मझ सीकवेंस होईल से किटोन आधीलीलाए, तेचनंतर आपलेला घहिचा है अमाइन आणि openings सेचनंतर घहिचा है अल्कुलurer अल्कुल चा बोरिंगपों चाईutet जास्त, तेचानांतर थोड़ा सा कमी होनारे, स्वारी, कि तेचानांतर थोड़ा सा कमी होनारे, अमाईंचा, आणि मग सकत कमी असनारे, किट होन्चा, मैं तुमला असा option शुदूं काड़ाई साए, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, येस, option A is correct, next, which of the following does not undergo allol condensation, बगा, सिंपल सा पोइंट, एक मेंट, allol condensation को दाखो तो रहे, allol condensation, इस reaction is given by those aldehyde और ketone, in which there is a presence of alpha hydrogen, खुब माथवा सा पोइंट आए, presence of alpha hydrogen atom, जा aldehyde के माँ ketone मादे, alpha hydrogen present आए, ते तुमाला कुछली reaction दाखो तील, allol दाखो तील, माँ आपने एक-एक option चेक कोरिया, पहला option आए, CH3, C11OH, याचा मादे, alpha hydrogen present आए, माँज़े, हे compound तुमाला aldol दाखो तील, दूसरा option आए, CH3, CH2, C11O, याचा मादे सुद्दा alpha है, हाँ सुद्दा माला aldol दाखो तील, तीसरा option आए, CH3, C11O, CH3, याचा मादे सुद्दा alpha hydrogen आए, माँज़े, हे पन कमपोन तुमाला aldol दाखो ना रचे, आणि, चाउथो option आए, C6H5, means, बेंजीन, आणि या बेंजीन लखो नाए, CHO, बगा, या केस मादे जो हाँ कार्बन आए, alpha carbon, या अलफा कर्बन चे चारीबॉन कमपोन जाले, इते हाइड्रोजन आज़ने, या कमपोन मादे, absence of alpha hydrogen आए, आपने तेस्तों शोधा है चे, aldol कोन दाखो, तो जैंचा मादे alpha hydrogen प्रेजेंट अस्तो, पन क्वेश्चन काई भी चारला है, which one of the following does not undergo, जैंचा मादे आथा alpha hydrogen नाई है, ते aldol दाखोन आर नाई है, माँ असा option कुटला बरोबर है, option D is correct, next question, aldol condensation is a reaction given by, आथा दिस्कस केला है, अपन कुप सोपा question है, aldehead having alpha hydrogen, correct, हे तुम्माला aldol दाखो थील, पन दूसरा पन option बगुन गया, ketone having alpha hydrogen, जैंचा मादे alpha hydrogen हा present आहे, ते तुम्माला काया दाखोना रे, aldol condensation दाखो थील, मा aldehead पन चालना रे, ketone पन चालना रे, therefore option D, both A and B are correct, option D is correct, next question, molecular formula of eurotropin is, eurotropin सा molecular formula पाट नाखा करू, काही मोला ते पाट करता है, तेचा simple structure आहे बगा, तेचा मादे काया कराई जरी आपले ला, स्टेगे center ला काडाई साय तुम्माला nitrogen, यह nitrogen ला तुम्माला valence in नू सार 3 bond में दाखो ले, यह चाना अंतर immediately तुम्माला काया दाखोए चे, CH2, CH2, here also CH2, CH2 दाखो ले नंतर, पुन्हा त्या CH2 ला जोड़ा इसा है, एक nitrogen, तुम्मी इते nitrogen जोड़ ले ला है, ठीके, nitrogen, आणी, मग यह nitrogen, nitrogen अंतुम्माला connect कराई से, with the help of CH2, like this, ठीके, इते थोड़ा सा, ड्रॉ करेला difficulty है ते माला, bond मी प्रॉपरली नहीं दाखोले, बस, यह स्ट्रक्चरल फर्मोला है कोनाँ सा, Eurotropin सा, मैं चातले carbon बगा किती है, nitrogen बगा किती है, आणी, hydrogen बगा किती है, तो nitrogen काउंड करा, 1, 2, 3, and 4, यह चामादे 4 nitrogen है, nitrogen किती में आले अपलेला, 4, तेचा नंदर तुम्हीं काउंड करा, त्यातले hydrogen कि माँ carbon, number of carbon माँ बगा किती है, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, मनज़ा है चामादे 6 carbon आखे, आणी hydrogen, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, total किती है, 12, total hydrogen किती है, 12, this is molecular formula C6H12, N4, C6H12N4, option A is correct, next question, the reagent with both acetaldead and acetone reacts easily, option A, failing, grignard, shift reagent and tolerance reagent, बगा ये चामादे काहे करा है जापलेला, त्यानी कोशन आशा वी चारला है, कि, आसा कुठला reagent है, कि जो aldead आणी ketone 2 गान सुबत reaction दाखो दो, मी तुम्हाले एक थेरी explain के लिए आए वीडियो मादे, failing solution, tolerance reagent, आणी shift reagent, है तीगे ही फक्तो कोणा सुबत reaction दाखो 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 दा, अल्डेड सुबत reaction दाखो दा, failing solution, tolerance reagent, shift reagent, है कोणा सुबत react होत नाई, ketone सुबत react होत नाई, हांजे, एक ते लेक एक थे स्क्लियर जाला, क्या आप लेला failing solution चालनार नाई, shift चालनार नाई, tolerance पन चालनार नाई, करन है अल्डेड सुबत reaction दाखो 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 दाख दाखो दाख, but Grignard reagent that is RMGX this Grignard reagent shows chemical reaction with both the functional group that is aldehyde as well as ketone that is option B is correct.